अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, सबसे पहले जो खबर आ रही है, सार्वजनिक स्वास्थ्य मंत्रालय बुधवार को दोस्तों 15 सितंबर से शुरू होगी पी फाइजर बायोनटेक और मॉडर्ना कोविड-19 वैक्सीन की बूस्टर खुराक सभी उच्च जोखिम वाले व्यक्तियों के लिए जिनके पास 8 महीने से अधिक समय पहले वैक्सीन की दूसरी खुराक थी। तो साथियों, 15 सितंबर से यानी दोस्तों 2 दिनों के बाद MOPH की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया कि वहाँ पे बूस्टर वैक्सीन डोज का जो है वो दिया जाएगा उन लोगों को जिन लोगों को ज़्यादा जोखिम है। तो दोस्तों ये जो स्टार्ट होगा ये 15 सितंबर से स्टार्ट होगा, यानी आने वाला जो बुधवार है उस दिन से ये स्टार्ट होगा। तो जो लोग दूसरा डोज लेना चाहते हैं बूस्टर डोज, तो वो लोग जाके आप ले सकते हैं। अगली खबर साथियों, एक ये Qatar Airways की तरफ से आ रही है, बहुत ही अच्छी खबर है। Qatar Airways inclusive discount in special fare flight. साथियों, Qatar Airways की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि 25% जो है टिकट का किराया को घटाया जाएगा 140 डेस्टिनेशन यानी 140 शहरों से ज़्यादा के लिए घटाया जाएगा। अब दोस्तों ये additional privilege club offer the discount last 8 days. दोस्तों ये 8 दिनों के लिए डिस्काउंट चलेगा और दोस्तों ये 14th of this month में ये दोस्तों ये एंड कर दिया जाएगा। तो यदि कहीं भी साथियों यदि आप ट्रैवल करना चाहते हैं तो ट्रैवल आप कर सकते हैं, क्योंकि आप वहाँ पर आपको 25% का फिलहाल अभी डिस्काउंट अभी Qatar Airways की तरफ से आपको दिया जा रहा है। तो जो लोग भी यदि आप टिकट अभी बुकिंग करना चाहते हैं तो कर लीजिए, नहीं तो ये ऑफर जो है वो ख़त्म हो जाएगा। अब साथियों बात कर लेते हैं कोविड-19 ताज़ा अपडेट के बारे में। तो अब तक वहाँ पे 45,76,174 लोगों को वैक्सीन दी जा चुकी है। 24 घंटा में 14,665 लोगों को वैक्सीन दिया गया। रिकवरी के बारे में बात करें तो टोटल वहाँ पे 2,31,725 लोग रिकवर हुए हैं। 24 घंटा के अंदर 187 लोग रिकवर हुए हैं और करंट एक्टिव केस 2033 है। और वहाँ पे नए जो केसेस आया है 88, उनमें से 38 जो है वो ट्रैवलर यानी दूसरे देश से आने वाले थे। 24 घंटा में एक भी लोगों की मौत नहीं हुई है। टोटल वहाँ पे 604 लोग अब तक कोविड से अब तक वहाँ पे मर चुके हैं। वहीं 24 घंटा के अंदर 25,952 लोगों को जांच किया गया। टोटल वहाँ पे 25,58,174 लोगों का जांच अब तक किया जा चुका है। 24 घंटा में एक लोग ICU में है, टोटल 20 लोग हैं। एक्यूट हॉस्पिटल में 5 लोग हैं, टोटल 67 लोग हैं। दोस्तों यदि आपको कोई भी स्वास्थ्य को लेकर प्रॉब्लम है तो 16000 पे आप कॉल कर सकते हैं, आपको तुरंत ही मेडिकल सहायता आपको दी जाएगी। ये बिल्कुल फ्री है, ये हॉटलाइन नंबर है MOPH की तरफ से। अगली खबर साथियों जो आ रही है साथियों, वो वैसे तो ये आ रही है ओमान की है, पर दोस्तों आपके लिए काफ़ी जानना जरूरी है। साथियों ओमान हुकूमत की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि 8 वैक्सीनों को अप्रूवल करने के वहाँ पे आदेश दे दिया गया। यानी दोस्तों यदि 8 में से कोई भी वैक्सीन यदि लेके आप जाते हो ओमान में तो आपको वहाँ पे एंट्री मिल जाएगी। बस आपको 72 घंटे का PCR certificate आपके पास होना चाहिए। उनमें से पी फाइजर बायोनटेक है, ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका, एस्ट्राजेनेका कोविशील्ड है, जॉनसन एंड जॉनसन एक डोज लेके आप जा सकते हैं, सीनोवैक, मॉडरेना, स्पुतनिक वी और सीनोफार्म। तो ये दोस्तों 8 वैक्सीन में से कोई भी वैक्सीन लेके आप जा सकते हो, आपको जो एंट्री जो है वो मिल जाएगी, बिल्कुल आपको कोई दिक्कत वगैरह जो है।
साथियों, अगली जो खबर।
कतर से आ रही है हॉट वेदर एक्सपेक्टेड टुडे। साथियों बताना चाहूँगा डिपार्टमेंट ऑफ मेट्रोलॉजी की तरफ से बताया गया है कि आज के दिन वहाँ का जो मौसम है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म होने की संभावना है। विंड इन सोर्सेज भी नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ 6 to 16 not की जा सकती है। और दोस्तों समुद्र की लहरें भी काफ़ी ज़्यादा नहीं उठेगी क्योंकि मौसम थोड़ा गर्म रहेगा। 1 से 2 फीट उठ सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा 3 फीट तक ये जा सकता है। जहाँ पे गर्म रहेगा दोस्तों वो एरिया मैं बताता हूँ, जो मेशाड रहेगा, वकरा, दोहा, अलखौर, रुएस, दुक्कन। तो दोस्तों ये सब जगहों में काफ़ी गर्मी होने की संभावना है। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों, साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके।